ओके, तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना और स्किप मत करना। अगर स्किप कर दिया तो फिर आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है। Welcome back दोस्तों, 100 डेज़ कम्युनिकेशन चैलेंज के 18वें दिन में आपका स्वागत है। You know recently मैं एक बुक पढ़ रहा था, Power of Habit, जिसके ऑथर चार्ल्स डुइग हैं, जो अमेरिकन ऑथर हैं और जर्नलिस्ट हैं। उस बुक के ऑब्वियसली बहुत सारे लेसन्स हैं, बट एक लेसन जो लाइफ चेंजिंग और बहुत ही पावरफुल है, उस लेसन ने ज़िंदगी को देखने का मेरा नज़रिया बदल दिया। क्या है वो लेसन, चलिए जानते हैं। You know 2004 में वर्ल्ड के one of the great swimmer Michael Phelps ने अनाउंसमेंट कर दिया कि मैं 2008 के बीजिंग olympics में WORLDRECORD बनाऊंगा। ऑब्वियसली जब कोई बंदा WORLDRECORD बनाने की सोचता है या फिर लोगों से बोलता है तो सारी दुनिया उस पर हंसती है कि पागल हो गया है क्या, क्या बोल रहा है, दिमाग नहीं है, WORLDRECORD कैसे तोड़ सकता है। बट Michael phelps ने सोच लिया था कि मुझे WORLDRECORD तोड़ना है और WORLDRECORD बनाना है। 1972 में मार्क स्पिट्ज ने एक ही ओलंपिक में, एक ही कैटेगरी में, वो भी swimming से 7 गोल्ड मेडल जीते थे और Michael phelps ने उन्हीं के रिकॉर्ड को तोड़ने का अनाउंसमेंट कर दिया। तो ऑब्वियसली उनके सारे कॉम्पिटिटर उस पर हंस रहे थे, बट Michael phelps पागल थे। Michael phelps ने देखा कि मार्क स्पिट्ज आखिर कैसे ट्रेनिंग करते थे और कितने घंटा ट्रेनिंग करते थे। तो Michael phelps को पता लगा कि मार्क स्पिट्ज 4 साल तक कंटिन्यू 8 घंटा प्रैक्टिस करते थे। तो Michael phelps ने सोचा कि वो 4 घंटे करता था तो मैं 4 घंटे नहीं, सॉरी 8 घंटे करता था तो मैं 12 घंटे ट्रेनिंग करूंगा। और Michael phelps 4 साल तक संडे हो या मंडे हो, बर्थडे हो या फिर क्रिसमस हो, कुछ भी हो, वो 4 साल तक कंटिन्यू 12 घंटा तक प्रैक्टिस करते रहे। ऑब्वियसली उनके साथ बीच में बहुत सारी घटनाएं हो गई, उनका हाथ टूट गया और उनके उन सब बातों में नहीं चलते हैं, वो सब बातें यूट्यूब पे भरी पड़ी हैं, आप वहाँ से आके देख सकते हो। और जब वो लास्ट बटरफ्लाई swimming कर रहे थे उसमें उनके गोगल में पानी आ गया था। बट मैं बात करने वाला हूँ कि जब इंटरव्यूअर ने उनका इंटरव्यू लिया WORLDRECORD बनाने के बाद, तो जब उन्होंने WORLDRECORD बनाया तो पूरी दुनिया अचंभे में पड़ गई कि Michael phelps ने WORLDRECORD तोड़ दिया, किसी बंदे ने आके WORLDRECORD तोड़ दिया, पूरी दुनिया झूम गई, खुशी में एकदम हैरान हो गई। जब वो रिपोर्टर Michael phelps के पास आया, इंटरव्यूअर, बोला कि माइकल आपने WORLDRECORD तोड़ दिया, आपको कैसा लग रहा है? तो Michael phelps का जवाब सुनिए आप। Michael phelps बोले कि कुछ नहीं, नॉर्मल लग रहा है। ऐसे रिपोर्टर बोले कि आपने WORLDRECORD तोड़ दिया और आपको नॉर्मल लग रहा है, ऐसा कैसे हो सकता है? तो Michael phelps बोले कि मुझे बचपन से जीतने की आदत है और ये जीत भी मेरे लिए नॉर्मल ही है।
माय गॉड, एक बंदा worldrecord बना देता है फिर भी बोलता है कि ये जीत मेरे लिए नॉर्मल है। बट कैसे, ऐसा कैसे हो सकता है? इसको थोड़ा डीपली समझते हैं। Michael phelps के जो कोच थे बॉब बोमैन, उनके कोच ने बचपन से उन्हें जीतने का आदी बना दिया था। तो क्या Michael phelps शुरू से बचपन से सारे रेस जीतते थे, सारे कंपटीशन जीतते थे? ऐसा नहीं है। Michael phelps को कोई भी रिचुअल दिया जाता था, कोई भी रूटीन दिया जाता था, कोई भी टास्क दिया जाता था, तो उनके कोच उनको बोलते थे कि इसे पूरा करो और इसे पूरा करोगे तो तुम जीत जाओगे। तो धीरे धीरे यही करते करते Michael phelps को जीतने की आदत लग गई, जीतने की लत लग गया। उनके कोच ने उनके Mindset को जीतने वाला Mindset बना दिया, विनर Mindset बना दिया। और वो ऐसे करते हर दिन जीतते थे। वो बोलते थे कि मैं छोटी छोटी, मैं छोटा छोटा ट्रेनिंग करता था एक टाइम पे और उसे जीत जाता था, फिर करता था ट्रेनिंग, फिर जीत जाता था, फिर करता था, फिर जीत जाता था। मतलब कि वो जीतने का आदी हो गए थे। और जब कोई बंदा जीतने का आदी हो जाता है तो फिर उसे आगे कितनी भी जीत मिले वो जीत नॉर्मल ही लगती है। तो इस स्टोरी से क्या लेसन है, हमारे लिए क्या लेसन है? बहुत बड़ी लेसन है दोस्तों। जैसे कि आप अगर कोई गोल सेट कर रहे हैं, कोई लक्ष्य सेट कर रहे हैं आप, तो आपको ऐसा नहीं है कि आपने बड़ा गोल सेट कर लिया और उसको अचीव करना है। आप अगर नहीं कर पाओगे तो आपको फ्रस्ट्रेट फील होगी, आप डिप्रेशन में जा सकते हो। तो अपने गोल को आप छोटे-छोटे गोल्स में तोड़ो और उसको, उस पर जीत हासिल करो, उस गोल को प्राप्त करो। और जब आप छोटे-छोटे, छोटे-छोटे गोल्स को अचीव करोगे तब आप एक दिन उस बड़े गोल को भी अचीव कर लोगे जो आपके लिए एक दिन बहुत बड़ा था। और एक दिन अगर ऐसे ही करते रहोगे तो वो गोल आपके लिए छोटा हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि आप जीतने का वाला Mindset बनाओ और हर दिन जीतो। आप हर दिन अपना टू डे लिस्ट बनाओ, टू डू लिस्ट बनाओ और उस गोल को जीतो, उस काम को करो और उसको जीतो। और ऐसे ही करते करते आप एक दिन इतना बड़ा विनर बन जाओगे। बिकॉज ये जो छोटी छोटी जीते हैं एक दिन स्नोबॉल इफेक्ट बन जाती है। स्नोबॉल इफेक्ट क्या होता है? यू नो, जब बहुत पहाड़ में कोई एक बर्फ़ का छोटा सा गोला गिरता है और वो छोटा सा गोला गिरते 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 अपने साथ बहुत सारे बर्फ़ को ले आता है, बर्फ़ को ले आता है और इतना बड़ा बन जाता है और तूफान आ जाता है। तो एक इतने छोटे गोले को गिरने से इतना बड़ा तूफान आ सकता है। तो फिर हम लोग अगर छोटी छोटी जीतों को, छोटे छोटे लक्ष्य को अचीव करेंगे तो क्या बहुत बड़ा नहीं कर सकते हम लोग ज़िंदगी में? कर सकते हैं दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। ये बहुत ही पावरफुल लेसन है। और मेरे इस जर्नी को सपोर्ट करने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।